नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, बड़ी से बड़ी पथरी भी होगी तीन दिन में बाहर। बस खाली पेट पी लें कुछ घरेलू जूस जो हम आपको बता रहे हैं, आपके लिए बेहद ही कारगर और फायदेमंद जूस है ये। किडनी में स्टोन की समस्या आजकल आम हो चली है। इसकी बड़ी वजह खान पान की गलत आदतें होती हैं। जब नमक एवं अन्य खनिज जो हमारे मूत्र में होते हैं वे एक दूसरे के संपर्क में आते हैं या अगर किसी कारण से पेशाब गाढ़ा हो जाता है तो किडनी के अंदर छोटे छोटे पत्थर जैसी कठोर वस्तुएं बन जाती हैं, जिन्हें गुर्दे की पथरी के रूप में जाना जाता है। गुर्दे की पथरी अलग अलग आकार की हो सकती है। कुछ एक पथरी रेत के दानों की तरह बहुत ही छोटे आकार के होते हैं तो कुछ बहुत ही बड़े। आमतौर पर छोटे मोटे पथरी मूत्र के जरिए शरीर से बाहर निकल जाते हैं, लेकिन जो पथरी आकार में बड़ी होती है वे बाहर नहीं निकल पाते हैं एवं मूत्र के बाहर निकलने में बहुत ही बाधा डालते हैं, उससे बहुत ही ज़्यादा पीड़ा उत्पन्न होती है। पथरी का दर्द कभी-कभी बर्दाश्त से बाहर हो जाता है। इसमें पेशाब करने में बहुत दिक्कत होती है और कई बार पेशाब रुक जाता है। पथरी होने की कोई उम्र नहीं होती है, यह किसी भी उम्र में हो सकती है। यहाँ पर हम आपको पथरी के कुछ एक आसान gharelu nuskhe बताने जा रहे हैं, जिसके बदौलत आप उससे छुटकारा पा सकते हैं। जी हाँ, नारियल का पानी पीने से पथरी में फ़ायदा होता है। पथरी होने पर नारियल का प्रतिदिन पानी पीना चाहिए। करेला वैसे तो बहुत कड़वा होता है, पर पथरी में यह रामबाण की तरह कार्य करता है। करेले में मैग्नीशियम और फास्फोरस नामक तत्व होते हैं जो पथरी को बनाने से जो कि पथरी को बनने से रोकते हैं। पंद्रह दाने बड़ी इलायची के, एक चम्मच खरबूजे के बीज की गिरी और दो चम्मच मिश्री एक कप पानी में मिलाकर सुबह शाम दो बार पीने से पथरी निकल जाती है। अंगूर में एल्ब्यूमिन और सोडियम क्लोराइड बहुत ही कम मात्रा में होता है, इसीलिए किडनी में स्टोन के उपचार के लिए अंगूर को बहुत ही उत्तम माना जाता है। चूँकि इनमें पोटेशियम नामक और पानी भरपूर मात्रा में होते हैं, इसीलिए अंगूर प्राकृतिक मूत्रवर्धक के रूप में भी उत्कृष्ट रूप में कार्य करता है। पका हुआ जामुन पथरी से निजात दिलाने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। पथरी होने पर पका हुआ जामुन खाना चाहिए। किडनी से स्टोन को निकालने में बथुए का साग भी बहुत ही कारगर होता है। इसके लिए आप आधा किलो बथुए के साग को उबालकर छान लें। अब इस पानी में जरा सी काली मिर्च जीरा और हल्का सा सेंधा नमक मिलाकर दिन में चार बार पीने से शीघ्र ही फायदा होता है। आंवला पथरी में बहुत ही फायदा करता है। आंवले का चूर्ण मूली के साथ खाने से मूत्राशय की पथरी निकल जाती है। प्याज में गुर्दे की पथरी के इलाज के लिए औषधीय गुण पाए जाते हैं। इसके प्रयोग से हम किडनी में स्टोन से निजात पा सकते हैं। लगभग 70 ग्राम प्याज को पीसकर और उसका रस निकालकर पिएं। सुबह शाम खाली पेट प्याज के रस का नियमित सेवन करने से पथरी छोटे-छोटे टुकड़े होकर निकल जाती है। सुबह शाम खाली पेट प्याज के रस का नियमित सेवन करने से पथरी छोटे-छोटे टुकड़े होकर निकल जाती है। जीरे और चीनी को बराबर मात्रा में पीसकर एक-एक चम्मच ठंडे पानी से रोज तीन बार लेने से लाभ होता है और पथरी निकल जाती है। सहजन की सब्जी खाने से गुर्दे की पथरी टूटकर बाहर निकल जाती है। आम के पत्ते छांव में सुखाकर बहुत बारीक पीस लें और आठ ग्राम रोज पानी के साथ लीजिए, आप फायदा होगा। पथरी की समस्या से निपटने के लिए केला जरूर खाना चाहिए क्योंकि इसमें विटामिन बी सिक्स होता है। Vitamin B six oxalate crystal को बनने से रोकता है और तोड़ता भी है। Vitamin B six vitamin B के अन्य विटामिन के साथ सेवन करना किडनी में स्टोन के इलाज में काफ़ी मददगार माना जाता है। मिश्री, सौंफ, सूखा धनिया को लेकर के 50-50 ग्राम की मात्रा में लेकर डेढ़ लीटर पानी में रात को भिगो कर रख दीजिए आप और अगली शाम को इनको पानी से छान कर पीस लीजिए और फिर पानी में मिलाकर इसका घोल बना लीजिए। इस घोल को पीजिए। ऐसा नियमित रूप से करें, शीघ्र ही पथरी निकल जाएगी। चाय, कॉफ़ी एवं अन्य पेय पदार्थ जिसमें कैफीन पाया जाता है, उन पेय पदार्थों का सेवन बिल्कुल मत कीजिए। हो सके तो कोल्ड ड्रिंक ज़्यादा मात्रा में पीजिए। शुद्ध तुलसी का रस लेने से भी पथरी को यूरिन के रास्ते निकलने में मदद मिलती है। कम से कम एक महीना तुलसी के पत्तों के रस के साथ शहद लेने से बहुत लाभ मिलता है। तुलसी के कुछ एक ताजे पत्तों को भी रोजाना चबाना चाहिए। जीरे को मिश्री की चाशनी अथवा शहद के साथ लेने पर पथरी घुलकर पेशाब के रास्ते निकल जाती है। नींबू का रस और जैतून के तेल का मिश्रण गुर्दे की पथरी के लिए सबसे प्रभावी प्राकृतिक उपचारों में से एक है। पथरी का दर्द होने पर 60 मिलीलीटर नींबू के रस में उतनी ही मात्रा में ऑर्गेनिक जैतून का तेल मिलाकर के सेवन करने से जल्दी आराम मिल जाता है। नींबू का रस और जैतून का तेल पूरे स्वास्थ्य के लिए भी बहुत अच्छा रहता है। बेल पत्थर पर जरा सा पानी मिला करके घिस लें। बेल को पत्थर पर जरा सा पानी मिला करके घिस लें। इसमें एक साबुत काली मिर्च डालकर सुबह काली मिर्च खाएं। दूसरे दिन काली मिर्च दो कर दें और तीसरे दिन तीन, ऐसे सात काली मिर्च तक पहुंचे। आठवें दिन से काली मिर्च की संख्या घटानी शुरू कर दें और फिर एक तक आ जाएं। दो सप्ताह के इस प्रयोग से पथरी समाप्त हो जाती है। याद रखें, एक बेल पत्थर दो से तीन दिन तक चलेगा आपका। जी हाँ, तो अगर आप इन उपायों में से किसी को भी सही ढंग से अपना करके कार्य करते हैं तो आप देखेंगे कि आप पथरी से निजात पा गए हैं। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।